एक ऐसा कॉलेज जहां कहा जाता है कि बच्चे ड्रग्स लेते हैं, दो सौ रुपये में ड्रग्स मिल जाता है, अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, ऐसा ऐसा कहा जाता है। ऐसा कौन सा कॉलेज है? वो है हमारा manipal. तो manipal में एडमिशन लेने से पहले आप लोगों को इस कॉलेज के बारे में हर एक रियलिटी ज़रूर पता होनी चाहिए। इसीलिए मैंने इस नोट पे शुरू किया कि बच्चे यहाँ ड्रग्स लेते हैं, तो इसकी क्या सच्चाई है, तो इस पूरे वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि सच में ऐसा कुछ होता भी है, सच में वर्थ it है यहाँ पे एडमिशन लेना, कितनी क्या फी स्ट्रक्चर यहाँ की रहने वाली है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा रहने वाला है, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ कैसे रहने वाली हैं, ओवरऑल हॉस्टल फैसिलिटीज़ क्या हैं, लास्ट में इस कॉलेज को लेने के क्या प्रोज रहेंगे, अच्छी चीज़ें क्या हैं इस कॉलेज की, और कितनी सारी कॉन्स है। जो बातें मैंने अभी करी वो सभी कॉन्स में आती हैं। तो क्या है क्या नहीं है सारी रियलिटी जानते हैं। बट उससे पहले मैं कहूँगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि पूरी manipal की Counselling में ये चैनल आपको हेल्प कर रहा है। तो जल्दी से जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो अब हम बढ़ते हैं आगे। mit manipal ये हमारा एस्टेब्लिश हुआ था 1957, तो ये एक सबसे पुराना प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज रहने वाला है। एरिया की बात करें तो 313 एकर्स के अंदर काफी बड़ा कैंपस एंड काफी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर रहने वाला है। इसका पूरा नाम manipal इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी रहने वाला है, जो कि कर्नाटका में है। कैंपस की फोटोज एंड वीडियोस मैं बीच-बीच में आपको दिखाता रहूंगा। आगे बढ़े तो आ जाता है एनआईआरएफ रैंकिंग। तो रैंकिंग की हम लोग बात करें तो दिन प्रतिदिन इसकी एनआईआरएफ रैंकिंग थोड़ी नीचे गिर जा रही है। रैंक इसकी बात करें तो 61 है 2023 में इंजीनियरिंग की, पहले इसकी 2022 में रैंक 55 रही थी। तो बच्चों बस रैंकिंग के ऊपर ही कॉलेज को जज नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ कॉलेज पैसे खिला करके जो भी चीज़ें इंटरनली करके रैंक अच्छी कर लेते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे प्राइवेट के आपको नाम भी पता होंगे और कुछ ऐसे होते हैं कि नहीं कर पाते हैं, राइट। तो अब आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है एडमिशंस। तो एडमिशंस इसके आपको पता है आपने MET का एग्जामिनेशन दिया है तो वो पहले देना पड़ता है। इसके बाद इसकी manipal की Counselling होती है, उसमें जाकर के फिर आपका पूरा Counselling करना पड़ता है, जो भी आपका स्कोर आया है उस स्कोर पे। क्लास ट्वेल्थ में आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स रहनी चाहिए और यहाँ पे बस 50% आपका एग्रीगेट रहना चाहिए। क्लास ट्वेल्थ में आपके 50% आने चाहिए बस, और कोई क्राइटेरिया नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है ब्रांचेस। तो यहाँ पे काफी सारी ब्रांचेस हैं, aeronautical engineering, automobile engineering, computer and communication engineering, CSE हो गई हमारी, सीएसई की काफी सारी स्पेशलाइजेशन है एआई एंड एमएल के अंदर, finance technology, cyber physical system, data science and engineering, बहुत सारी ब्रांचेस है। सबका नाम लेकर के मैं आपको बोर नहीं करना चाहूंगा, तो आप लोग ब्रांचेस देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं तो फीस, तो कितना क्या बजट लेकर के चलना पड़ेगा अगर हम लोग यहाँ पे आना चाह रहे हैं। फर्स्ट ईयर की फीस आपकी three lakh thirty five thousand rupees है। इसके बाद आपका डिपेंड करता है group A, group B, group C और ग्रुप डी, ब्रांचेस के ऊपर, यानी कि जो ब्रांच लोगे उसके हिसाब से ग्रुप वाइज में यहाँ पे डिवाइडेड है। तो यहाँ पे सारा ग्रुप्स में आपको दिखा देता हूँ। ग्रुप ए में ये सारी ब्रांचेस हैं, ग्रुप बी में ये ब्रांचेस, ग्रुप सी में ज़्यादातर बच्चे एडमिशंस लेंगे क्योंकि सीएससी की ब्रांचेस ग्रुप सी में ही हैं, ठीक है, और ग्रुप डी में ये ब्रांचेस। तो यहाँ पे अब फीस देखो तो फर्स्ट ईयर कितनी लग जाएगी, इसके अलावा आप लोग ग्रुप सी मान लो ले रहे हो तो फाइव लाख रुपीज फीस आपकी लगेगी, फाइव लाख नाइन थाउजेंड। ऐसे ही ग्रुप डी लोगे तो फोर लाख फिफ्टी टू थाउजेंड। तो इस तरीके से मैं बताऊं तो टोटल फीस यहाँ की जो रहने वाली है वो आपका, अगर आप ग्रुप ए लेते हो तो सिक्सटीन लाख रुपीज के लगभग, group B thirteen lakh rupees, group C लेते हो तो एटीन लाख सिक्सटी टू। तो आप यही बजट मान के चलो कि अच्छी ब्रांच ले रहे हो सी एस ई सब तो eighteen lakh sixty two thousand rupees लगेगा। इसके अलावा थोड़ा सा दूसरा ब्रांच लेते हो तो sixteen lakh ninety one thousand group D में लग जाएगा। तो ओवरऑल आपको फीस समझ आ गई। हॉस्टल की बात करें तो हॉस्टल की फीस यहाँ पे वेरी करती है एटीन थाउजेंड से लेकर के नाइन्टी एट थाउजेंड तक, यानी कि जिस तरीके से आप लेते हो, मान लो एसी ले लेते हो, उसके अलावा आप लोग टू सीटर रूम ऐसे इस तरीके से करते हो तो काफ़ी ज़्यादा फीस लगेगी। थोड़ा ज़्यादा सीटर है और एसी वेसी नहीं है तो काफ़ी कम फीस लगेगी। यहाँ पे ओवरऑल बात करें तो seven lakh sixty seven thousand rupees लग जाएगा। मेस की फीस फोर्टी सिक्स थाउजेंड रहने वाली है। टोटल कॉलेज फीस मैं आपको बता दूं तो एटीन लैक्स तो आपको समझ आ गया कि इतनी फीस लग रही है। इसके अलावा आपको सिक्स टू सेवन लैक्स आपके हॉस्टल में भी लग जाएंगे। तो टोटल बजट मान के चलो कि ट्वेंटी फाइव लाख रुपीज आपके लगने वाले हैं अगर आप यहाँ manipal में एडमिशन लेना चाहते हो तो। काफ़ी ज़्यादा फीस है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा फीस है, तो उसी हिसाब से आप लोग सोच के यहाँ पे आना, राइट। क्योंकि अगर आपके पास उतने पैसे नहीं है, फाइनेंशियल कंडीशन घर की अच्छी नहीं है, लोन लेके पढ़ोगे तो वो मैं सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। हाँ, आपके पास है कुछ पैसे, फिर थोड़ा बहुत ही लोन है तो करवा सकते हो। आगे बढ़े तो आ जाता है स्कॉलरशिप्स। तो क्या यहाँ कुछ स्कॉलरशिप्स हैं? तो देखो यहाँ पे स्कॉलरशिप्स तो देते हैं, बट वही परफॉर्मेंस जो भी आपकी mit में हुई है उसके हिसाब से कुछ स्कॉलरशिप्स दे देंगे। बाकी अगर आपको और स्कॉलरशिप सब देखनी है तो ऑफिशियल वेबसाइट में दे दे रहा हूँ, इस लिंक को कॉपी करके फिर अपने वेबसाइट से जाके देख सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट से, ठीक है। तो बेसिकली बताऊँ तो ज़्यादा कुछ स्कॉलरशिप सब भी नहीं होती हैं, काफ़ी अच्छी रैंक वैंक आती है, मतलब काफ़ी अच्छा स्कोर किया है तभी मिल पाता है, राइट। तो आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है Placements. तो यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज जो है 54.75 एलपीए गया हुआ है 2023 में, और हाईएस्ट पैकेज 2022 में 44 एलपीए का ही गया था। तो they have improve their highest package. Median package यहाँ का 8 एलपीए रहने वाला है। एवरेज पैकेज की बात करें तो 2023 में 12.59 एलपीए रहेगा। तो काफ़ी अच्छा एवरेज प्लेसमेंट बना के रखा हुआ है इन्होंने। 12.5 काफ़ी रह-, सही रहता है क्योंकि ओवरऑल ये सारी ब्रांचेस को कंसीडर कर रहे हैं। If you go for the CSE like branches तो 13-14 लैक्स का आपको आराम से मिल सकता है। They are giving you the opportunities. काफ़ी सारी जो कंपनीज यहाँ विजिट करती हैं। मीडियन पैकेज अब जो है 8.5 लाख का हो गया है, तो मीडियन पैकेज भी इंप्रूव हुआ है। काफ़ी सारी कंपनीज आती हैं, अमेजॉन, अडोबी, काफ़ी बड़ी कंपनीज, माइक्रोसॉफ्ट, तो ये सब आती हैं। तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली Placements में। अगर आपने अच्छी ब्रांचेस को लिया है तो अगर आप थोड़ा सा मेहनत डालते हो तो अच्छा प्लेसमेंट आप लोग ग्रैब कर जाओगे। आगे बढ़े तो आ जाता है the most important thing in your counselling, That is your CHOICE FILLING। ठीक है, आपकी CHOICE FILLING हो गई और अभी से लेके जब तक आपके इतने सारे चीजें चलने वाली है, लंबी Counselling चलने वाली है, इसमें प्रॉपर गाइडेंस। और अगर आपने अच्छे से CHOICE FILLING नहीं करी, आपको हो सकता है आपको मेन कैंपस ये मिलने वाला हो और आपको जयपुर मिल जाए, बैंगलोर मिल जाए, सिक्किम मिल जाए। तो आप नहीं चाहते हो ना कि आपकी रैंक जो आई है, जो भी आप डिजर्व कर रहे हो, जो मार्क्स अभी आए हैं आपके, उस पर आप बेस्ट से बेस्ट कैंपस एंड ब्रांच चाह रहे होगे। इफ यू वांट that कि बेस्ट से बेस्ट कैंपस एंड ब्रांच आपको मिल जाए, तो you can join our counselling support. If you are enrolling in our counselling support, हमारी जो फीस है ओनली वन ट्रिपल नाइन है। वन ट्रिपल नाइन में अभी से लेके जब तक आपका एडमिशन हो नहीं जाता कॉलेज में, तब तक हम आपकी पूरी हेल्प कर रहे होंगे। ये जो है only for the first 50 students के लिए ये जो फी है वैलिड रहेगा। आफ्टर 50 स्टूडेंट्स इसकी फी टू फोर डबल नाइन या टू ट्रिपल नाइन हो जाने वाली है। इसमें क्या फीचर्स हम देते हैं मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि हम लोग फाइव टू सिक्स ईयर से Counselling करवा रहे हैं बच्चों की, और जितनी भी Counselling ऑल ओवर इंडिया में है, जिसका भी आप नाम लो, वीआईटी हो गया, Manipal, बिटसैट, जेईई मेंस के थ्रू जो स्टेट Counselling हो गई, सेंट्रल Counselling में एनआईटी, आईआईटी, हर जगह की Counselling करवाते हैं। तो जैसे ही अभी आप ज्वाइन करोगे, लिंक डिस्क्रिप्शन से जल्दी से ज्वाइन करोगे, ज्वाइन करते ही आपको कॉल आ जाएगा। कॉल आने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। सारे डाउट्स क्लियर करके साथ ही साथ एक पर्सनल मेंटर भी आपको अलॉट कर दिया जाएगा, ठीक है। और पर्सनल मेंटर्स आपके जो भी डाउट्स होंगे वो सारा कुछ आप लोग क्लियर कर सकते हो। इसके बाद आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड करा दिया जाएगा, जिससे कि आपके जो भी अपडेट्स आएंगे वहां पता चलता रहेगा। साथ ही साथ आपके जो फ्रेंड्स बनने वाले होंगे कैंपस में, वहां पे आप लोग कॉन्टैक्ट भी शेयर कर सकते हो। इसके अलावा द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज that is the CHOICE FILLING। तो CHOICE FILLING जो है आपकी हम लोग खुद से पर्सनलाइज्ड करने वाले हैं। हर बच्चे के मार्क्स अलग आने वाले हैं, रैंक अलग बनेगी, percentile अलग बनेगा, तो उसके हिसाब से पर्सनलाइज्ड CHOICE FILLING हम लोग करके देने वाले हैं। हमारे मेंटर्स खुद से आपकी जो CHOICE FILLING है वो खुद से करके देंगे, जिससे कोई भी मिस्टेक का कोई चांस ही नहीं बने। इसके अलावा सर्टिफिकेट्स के रिलेटेड, डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड, स्कॉलरशिप के रिलेटेड जितने भी डाउट्स है सब कुछ क्लियर होगा। तो किस चीज का वेट है, जल्दी से जाकर के एनरोल हो जाओ। ओनली फॉर द वन ट्रिपल नाइन, लिंक डिस्क्रिप्शन में जल्दी से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फी इंक्रीज हो जाएगी। इसके अलावा मैं थोड़ा सा आपको शॉर्ट में बता देता हूं Offline Counselling के बारे में कि अगर आप लोग ऑफलाइन विजिट कर सकते हो हमारे ऑफिस में जहां ये वीडियो शूट हो रही है, तो वहां अगर आप लोग विजिट कर सकते हो, हमारा ऑफिस दिल्ली एनसीआर में, तो आप लोग आ सकते हो। ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज का स्लॉट आपको बुक करना पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप ऑफिस पे विजिट करना चाहते हो पहले स्लॉट बुक कर लो, अगर विजिट नहीं कर सकते तब तो ऑनलाइन ही बाई करना, वरना विजिट कर सकते हो तो आप लोग ऑफलाइन आ जाओगे 99 का स्लॉट बुक करके। आना कैसे है, तो हमारा जैसे ही 99 का स्लॉट बुक कर लोगे, हम एड्रेस वेड्रेस भी सारा कुछ शेयर कर देंगे। बाकी ऑफिस टूर में आप लोग को देखने को मिल जाएगा वीडियो में, ठीक है। ऑफिस पे आ जाओ, बेस्ट चीजें मिलती हैं कि वन ऑन वन इंटरेक्शन हो जाएगा, आपकी सारी CHOICE FILLING सब कुछ हम लोग करके देंगे, और साथ ही साथ लोन के लिए गाइडेंस सब कुछ, यानी कि एक बार ऑफिस पे आ जाओ, भूल जाओ Counselling कुछ होती भी है ऑफलाइन में, ठीक है। सारा कुछ हम लोग आपका करके देने वाले हैं। इसके लिए जो हम फी चार्ज करते हैं, लोग काफी ज्यादा चार्ज करते हैं, वन लाख रुपीज हाफ कर दो, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, इतना से कम तो कोई भी नहीं कराता।
फिफ्टी थाउजेंड का हाफ कर दो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, हम इतना भी नहीं लेंगे, ओनली ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज लेंगे, ठीक है, जिसमें कि पूरी जिम्मेदारी हमारी होगी, आपको 110% गारंटी आपको कॉलेज दिलाने की। तो हम आपसे ट्वेंटी थाउजेंड इसका चार्ज लेने वाले हैं। बट एक यहाँ पे बहुत अच्छी चीज हम देते हैं कि आप only twenty thousand rupees fee pay करो, इसमें आप जितनी भी Counselling कराना चाहते हो, चाहे आप manipal का करा रहे हो अभी, इसके अलावा बिटसैट का करा सकते हो, वीआईटी का करा सकते हो, एसआरएम का करा सकते हो, यानी कि जितना भी हैं सभी में आप Counselling करवा सकते हो। स्टेट Counselling हो गई, जोसा सीसैब हो गई, सेंट्रल Counselling, सभी की Counselling बस ट्वेंटी थाउजेंड, जितने मन उतने Counselling में इनरोल हो, सारी Counselling ऑफलाइन में हम करा देंगे। तो जल्दी से जाकर के अगर ऑफिस पे विजिट कर सकते हो तो स्लॉट बुक कर लो, अगर नहीं कर सकते तो जल्दी से ऑनलाइन Counselling Support ज्वाइन कर लो, क्योंकि ऑनलाइन में फिफ्टी स्टूडेंट्स के लिए ये फी वन ट्रिपल नाइन है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लेना। अब हम बढ़े आगे तो आ जाता है कनेक्टिविटी, कि हमें कैंपस में पहुंचना है तो कैसे पहुंचेंगे। मंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो कि 65.5 किलोमीटर्स की दूरी पे है, तो वहां आप आ सकते हो, बाय एयर फ्लाइट से आ सकते हो। बाकी अगर आपके पास उतना पैसा है नहीं, वैसे तो होगा ही manipal में एडमिशन का सोच रहे हो, तो आप लोग मंगलोर का सेंट्रल रेलवे स्टेशन भी है, वहां पे आप आ सकते हो, 66.5 किलोमीटर्स की दूरी पे है। इसके अलावा यूडीपी रेलवे स्टेशन 7 किलोमीटर्स की दूरी पे है, ठीक है। तो ये चीजें आपको समझ आ गई। आगे बढ़े तो आ जाता है कट ऑफ, कि आपके कितनी रैंक पे आपको यहाँ पे एडमिशंस मिल सकते हैं। तो अगर आपको अभी तक रैंक पता नहीं चला है, जब भी वीडियो देख रहे हो तो हमारी वीडियो ऑलरेडी डल चुकी है, वो देख सकते हो मार्क्स वर्सेस रैंक इसके हिसाब से। और बाकी इस साल आपका चेंज भी हुआ है, क्लास ट्वेल्थ के भी फिफ्टी परसेंट आपका ले रहे हो और फिफ्टी परसेंट आपका mit में जो आपने स्कोर किया है, mit यूनिवर्सिटी की बात नहीं हो रही, mit एग्जाम manipal का जो आपने एग्जाम दिया उसमें आपने जो स्कोर किया है उस स्कोर का दोनों को कंबाइन करके फिर एक रैंक बनेगी। मैं बता देता हूँ कितनी रैंक तक आप लोग यहाँ पे सारा देख सकते हो। कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग 6360 तक ही मिला है। सीएससी ब्रांच तो देखो काफी कम तक, ओनली 1602 तक ही मिला है। तो देख लो यहाँ पे सारी ब्रांचेस दी गई हैं, ये सारा कैंपस है manipal, सिक्किम, जयपुर और बैंगलोर, ठीक है। ये सभी कैंपसेस का बेस्ट मैं बताऊं तो मेन कैंपस हो गया। बच्चे आजकल बैंगलोर को सेकंड नंबर पे रख रहे हैं, देन थर्ड पे जयपुर और फिर सिक्किम। वैसे जयपुर पे सेकंड पे रहता था, अभी फिलहाल के लिए बच्चे बैंगलोर को करने लग गए हैं। ये सब चीजों के बारे में हम और भी बाद में डिस्कस करेंगे। बाकी अगर इनके ऊपर आपको कंप्लीट रिव्यू चाहिए तो कमेंट में लिखो, इसके ऊपर भी हम लोग रिव्यू कंप्लीट लेके आ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है हॉस्टल एंड मेस। तो यहाँ पे हॉस्टल की क्या फैसिलिटीज हैं, तो देखो हॉस्टल में ही ये सब चीजें होती हैं जो ड्रग्स वाली बात बोली, तो मैं बताता हूँ अभी थोड़ा सा। देखो यहाँ पे टोटल सिक्स हॉस्टल्स हैं for the boys and five hostels for the girls. Hostels blocks में डिवाइडेड है, ठीक है, और सभी की कैपेसिटी फिक्स्ड है कि इसमें इतने ही बच्चे रहेंगे। यहाँ पे थ्री सीटर तक के हॉस्टल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। स्टूडेंट्स अपने बजट के हिसाब से चूज कर सकते हैं उनको कैसा चाहिए। रूम्स के अंदर काफी अच्छा मतलब बना रखा है यार आपके हॉस्टल्स को, fan, tubelight, bed, chair, table, अलमीरा, हर तरीके की फैसिलिटीज आपके रूम के अंदर दे रखी हैं। वाईफाई की फैसिलिटी भी देखने को आपको मिल जाएगी कैंपस के अंदर। अगर उसमें दिक्कत आती है तो लैन पोर्ट्स भी लगा हुआ होगा, तो उससे आपको अच्छी स्पीड मिल जाएगी। साथ ही में कॉमन वॉशरूम्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे।
वाटर कूलर की फैसिलिटी देखने को मिल जाएगा। कॉमन रूम्स भी है यहाँ पे, आपको जो भी मैच देखना है, आईपीएल देखना है या साथ ही साथ कुछ भी एंटरटेनमेंट पर्पज हो गया, कभी मीटिंग करनी है तो उन सब के लिए कॉमन रूम्स दिए हैं। हॉस्टल काफ़ी अच्छे से मैनेज किया जाता है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है हॉस्टल का, यानी काफ़ी अच्छा है देखने में भी। यहाँ पे सेंट्रल मेस देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप खाना पीना खा सकते हो, ठीक है। इसके अलावा सेंट्रल कैंटीन भी है, आसपास में फूड कोर्ट्स भी हैं, काफ़ी सारे फूड कोर्ट्स हैं। वहाँ पे जा करके जो भी चीज़ें करनी है, आप इतने पैसे दे रहे हो तो उसी हिसाब की फैसिलिटीज़ मिलेंगी, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है फैसिलिटीज़ के मामले में। नाइट कैंटीन भी है, रात के 12 बजे तक भी आपको ये कैंटीन चलते रहती है। 24 बाई सेवन आपकी साफ़ सफाई के लिए सारा कुछ रहता है, कभी भी आप साफ़ सफाई करवा सकते हो। नॉन वेज का मेन्यू भी यहाँ पे दिया गया है, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मेस फूड यहाँ का डिसेंट है, ठीक है। ऑब्वियसली जो घर का खाना है वो तो यार आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ काफ़ी डिसेंट सा है, तो कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। अभी जो आप लोग सोच रहे हो ना कि आप कब बात करेंगे इन सब के बारे में, ड्रग्स और ये सब जो चीज़ें होती हैं, प्रोज एंड कॉन्स में हम इसकी बात करेंगे, पहले सारी चीज़ें समझ लेते हैं कैंपस के बारे में। आगे चले तो आ जाता है स्पोर्ट्स। तो स्पोर्ट्स के अंदर आपको कोई भी इशू आने वाला नहीं है। फुटबॉल का ground, cricket ground, hockey ground, running tracks, indoor badminton court, volleyball ground, basketball court, swimming pool. तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, प्राइवेट कॉलेजों में ये स्विमिंग पूल देने लग गए हैं। जिम विम की फैसिलिटी, साथ ही साथ इंडोर स्पोर्ट्स में चेस, कैरम, टेबल टेनिस सब कुछ मिलता है। इन सब में कोई दिक्कत आपको आने भी वाली नहीं है। साथ ही साथ आप लोग फोटोज देख सकते हो कैंपस की। आगे बढ़े तो आ जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर। तो स्टैब्लिश हुआ था 1957, 313 एकर्स का कैंपस है। आपका कंप्यूटर सेंटर अवेलेबल है जहां पे आप लोग कोडिंग वोडिंग ये सारा कुछ आप लोग कर सकते हो, कुछ भी प्रोजेक्ट वर्क ये सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। क्लासरूम्स के अंदर एसी लगा हुआ है, तो ये एक अच्छी चीज़ देखने को मिलती है। सारे लेबोरेटरीज है, यानी कि जितनी भी ब्रांचेस है सभी की लैब्स आपको देखने को मिल जाएगी। वाईफाई की कनेक्टिविटी आपको देखने को मिल जाएगी कैंपस के अंदर। बैंक एटीएम भी कैंपस में ही देखने को मिल जाएगा। इतना बड़ा कैंपस है तो ये सब फैसिलिटीज़ तो मिल ही जाएंगी। नाइट कैंटीन है, साथ ही साथ खाने पीने के लिए आसपास में सभी फूड कोर्ट्स ये सब हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर में सारी फैसिलिटीज़ है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। कभी चोट लग जाए तो हेल्थ सेंटर, मेडिकल सेंटर ये सब है। सेंट्रल लाइब्रेरी है जहाँ पे सभी बुक्स हैं, सारी बुक्स हैं, अकेडमिक्स, नॉन अकेडमिक्स, ये सब बुक्स देखने को मिल जाएंगी। और बच्चे जो हैं वहीं से इशू करवा लेते हैं बुक, वहीं से पढ़ लेते हैं, कोई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कैंपस का इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा रहने वाला है, कोई इशू नहीं है इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में। साथ ही साथ फेस्ट यहाँ का काफ़ी अच्छा रहता है, बड़े बड़े लोगों को बुलाया जाता है, ठीक है। टेक तत्वा करके इसका एनुअल टेक्निकल फेस्ट होता है, साथ ही साथ स्पोर्ट्स फेस्ट और डांस, म्यूजिक, ड्रामेटिक्स सारा कुछ होता रहता है, कोई इशू नहीं आता है, ठीक है। मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ें होती हैं, इन सब में दिक्कत आपको आने नहीं वाली। Manipal में जा रहे हो आप, ठीक है, इन सब में दिक्कत आ जाएगी फिर प्राइवेट में क्यों जाना।
ठीक है ना। कोई भी आपकी कॉलेज लाइफ काफ़ी सही रहने वाली है। अब आ जाते हैं प्रोज एंड कॉन्स। तो पहली अच्छी चीज़ों की बात कर लेते हैं कि अच्छी चीज़ें क्या है यहाँ पे। तो एलुमनाई नेटवर्क अच्छा है क्योंकि काफ़ी पुराना कॉलेज है, ये चीज़ आपको समझ आएगी। रैगिंग नहीं होती है कैंपस में, ठीक है। अगर आपके साथ अगर थोड़ा बहुत भी, थोड़ा बहुत भी होगा ना तो जाके बोल देना, नहीं होती है यहाँ पे, राइट। इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा रहने वाला है, ठीक है। इतने ज़्यादा पैसे दे रहे हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो मिलना चाहिए, तो कोई दिक्कत आपको उसमें नहीं आएगी। गर्ल्स टू बॉयज़ रेशियो भी यहाँ पे अच्छा मिलने वाला है, ठीक है। वैसे इंजीनियरिंग में उतना अच्छा होता नहीं, बट यहाँ पे अच्छा रहेगा। कॉलेज में सारी फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी, जितनी भी चीज़ें हैं सब कुछ मिलता है। जो भी आसपास की इसेंशियल चीज़ें होती हैं वो सब कैंपस से ही आप लोग ले सकते हो। डेली नीड की चीज़ें, स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ काफ़ी अच्छी बनाई हुई हैं, स्टूडेंट खुद से चूज़ कर सकते हैं हॉस्टल, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ रहने वाली है। अब आते हैं कॉन्स के ऊपर, डिसएडवांटेजेस कॉन्स क्या है यहाँ पे। पहली चीज़, गर्ल्स और बॉयज़ के लिए कर्फ्यू की टाइमिंग है, ये कुछ बच्चों के लिए कॉन्स में आ सकता है, ठीक है। वरना वैसे तो अच्छी चीज़ हुई गर्ल्स के लिए, बाहर नहीं जाने दिया जा रहा, तो ये एक अच्छी चीज़ भी है और बहुत सारे बच्चों के लिए बुरी भी कि मुझे फ्रीडम नहीं मिल रहा, ठीक है। अटेंडेंस का क्राइटेरिया है, फुलफिल नहीं करते हो तो कभी एग्जाम नहीं देने देते, ये सब दिक्कत कर देते हैं। फीस इशू हो सकता है काफ़ी बच्चों के लिए, फीस इशू हो सकता है काफ़ी बच्चों के लिए। इसके अलावा अगर कोई भी बच्चा गलत चीज़ देखने को मिल जाता है, गलत चीज़ों में आता है, यहाँ पे ड्रग्स बच्चे लेते हैं, कुछ बच्चे लेते हैं, बट ये बहुत सारे कॉलेजों में ऐसा हो जाता है, बहुत सारे कॉलेजों में छिपके होता है, यहाँ भी छिपके करते हैं बच्चे। और अब इस पर काफ़ी स्ट्रिक्टनेस ली गई है, एक्शंस लिए जाते हैं। अगर आप कहीं पे भी देखने को मिल गए ड्रग्स ले रहे हो या अल्कोहल ले रहे हो तो पनिशमेंट आपको मिलेगी, ठीक है। तो ये जो कहा जा रहा है ना, बात है सच, थोड़ा बहुत सच है, बट जितना हाइप इस चीज़ का क्रिएटेड है कि बस यही होता है, ये गलत चीज़ है, ये गलत वे में कॉलेज को लिया जा रहा है, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। थोड़ा बहुत होता है और ये हर कॉलेज का सीन है, बस ये डिपेंड करता है कि आपका जो ग्रुप बनाओगे आप कॉलेज में जाके वो कैसा है। अगर आपका ग्रुप काफ़ी अच्छा है तो आप काफ़ी अच्छी प्लेसमेंट भी निकाल लोगे और पूरी कॉलेज लाइफ अच्छे से निकाल लोगे। और स्कूल से ही आपको पता है, स्कूल से ही ये सब चीज़ें होती हैं कि कुछ का ग्रुप्स ऐसा होता है जहाँ ये सब चीज़ें चलती है, ठीक है, और कुछ ग्रुप्स ऐसे होते हैं जो कि यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो कॉलेज में ये सब चीज़ होती हैं बट उतनी नहीं होती है जितना कि हाइप क्रिएटेड है, ठीक है। थोड़ा बहुत होता है, इसलिए आप उससे ज़्यादा उस मत ऑफेंडेड रहो कि ऐसा कुछ हो जाएगा तो मैं सोचूं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट भी इशू हो सकता है, क्योंकि मान लो आपने फीस भरी 20 लाख के आसपास, 25 लाख के आसपास, आप मान लो मेहनत नहीं करी आपने, आपकी प्लेसमेंट 6-7 लाख 8 लाख की लगी, तो आपको दिक्कत लगेगा ना। अगर अच्छी प्लेसमेंट चाहिए तो एटलीस्ट 14-15 लैक्स का जब लगेगा तो खुशी होगी। तो कुछ बच्चों के लिए रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट का भी इशू हो सकता है। तो ओवरऑल आपको सारी चीजें समझ आ गई। ये पीडीएफ चाहिए तो जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप पे चले जाओ और इसे डाउनलोड कर लो। I hope so कि आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। फिर भी कुछ डाउट्स बच रहे हैं तो you have the comment section, जल्दी से जाके कमेंट में पूछो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और हाँ, ध्यान से Counselling Support ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ये नहीं ज्वाइन करोगे तो बाद में पछताओगे, क्योंकि खुद से करोगे गलती बाद में फिर CHOICE FILLING सही से होगी नहीं, बेकार कुछ मिल जाएगा, परेशान बैठे रहोगे। इसलिए जल्दी से जाके Counselling Support ज्वाइन कर लो, क्योंकि फर्स्ट फिफ्टी स्टूडेंट्स के लिए ये वैलिड है। तो जब भी ये खत्म होगा वन ट्रिपल नाइन से टू ट्रिपल नाइन या टू फोर डबल नाइन हो जाएगा। तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।